की दोस्तो बाइक इंजियन ओइल वीडियो देख देखी कि बहुत सारी लोगोंने स्फव्र कrial क्राप रहे हैं उनों के कमेंट्स आते हैं की सर मैंने स्फ़्राइब बिजनकृ कर दिया है बहुत सारी कमेंट्स ऐसे होते है यह जिनसे आको खुछी मिल दे है राज्यु कुमा कुमार जी बहुत बहुत धंदवाद कमेंट करने के लिए अगर आपने बिजनेस तुरू कर दिया यह बहुत ही खुसी की बात है आप दिन पर दिन तरक्की करें हम यही चाहेंगे और अगर कोई परेसानी हो रही है कभी भी कोई समस्य आ रही तो कॉल में फोर एप से मुझे बात करके पूछ सकते हैं हमेशा आपके लिए हम उपला अब दोस्तों दूसरा कमेंट्स लेते हैं कमेंट्स क्या है पहले कमेंट्स देखिए धीरच कुमार जी है इन्होंने कमेंट्स किया आपका वीडियो बहुत कुछ सीखने को मिलता है सर इन्होंने कमेंट्स किया कि आ थाइ घंटा को सीखने को नहीं मिलता वनलब इनको कुछ भी सीखने को नहीं मिलता क्यों नहीं मिलता उसके अकार्ट में बताऊंगा रमेश चौदरी द्वारा भी बोले गलत गलत बोल रहा है तुम और बिजनिस करेगा तब पता चलेगा पhrर आगे वोले मैं कर रहा हूँ विजनेस एक साल से अब समझ ये दोस्तों जलो मांता हूँ आपको सीखने को कुछ भी नहीं मिल хочу बोल॑ंगा मेरी बजल起.' अब इनको प्रसानी क्या आ रहे हैं यह आप तो समझी गए होंगे क्योंकि इनको प्रईसानी यह आ रही एक साल से काम कर रहे हैं अगर कुछ बच नहीं रहा है तो भाई समासेवा कर रहे हो क्या आप इंजन-एल सब रुपाए कि दुपा लागत नहीं बेच रहे हो क्या ? समासेबा तो कर नहीं रहे हो काम कर रहे हो एक साल से कर रहे हो मतलब तो कुछ बची रहा है मतलब यह कुछ लोग ऐसे हैं जोरों को इतना पुरा लग रहा है ये वीडियो देखके कुछ लोग नई मार्केट में जा रहे हैं हैं। इसे कमेट्स आ रहे हैं एक वीडियो भी मेरे खिलाब बना रहे हैं वीडियो आपको उसके बारे में बताओंगा आगे एक नया वीडियो बना के दुदास के बारे में लेकिन अभी जो बात करा हूँ इनकी कीजिए तो इनको इतनी तकलीफ हो रही है यह कह रहा है कुछ भी बच रहा है इस काम में बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है क्यों हो रहा है मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है किसी को भी नुकसान है क्या आप शुरुआत अगर कर रहा है कोई नया बंदा 10,000 रुपए से रिस्क तो ले सकता है यह मैं हमेज़ कहे रहा हूँ भाई 10,000 से बिजनेस करने का आपको यहांखी नहीं है और वो रिस्क भी नहीं है क्योंकि जितने में आप माल ले रही इतने में तो आप किसी भी दुगंदार को देदोगे फोर विले दुगार पर चले जाएए जो मैं कहने होगा वहां पर आप देदेऊए तो भी रख लिया को कि उसके पर आलागें, लेकिन हम एक्शुन आ्वांकेड में जाते हैं, वहां पर उसी को समझते तो बड़ी तकलीप होती है, उस चीर को समझाने में भड़ा तकलीप होती है। पूंचीज करने म Parents, दे रहा हो। यहां पर घर पर हूं, बना सकता हूं, लेकिन जब मुझे आप लोग बोलते हैं, भाई, किसी दुमान पर जा रहा हूं, वहां का वीडियो बनाओ, मैं यह भी वीडियो नहीं बना पा रहा हूं, कारण क्या है, उसके दो कारण है, एक तो, मुझे इसके लिए कैमरा मैन रखन पड़ेगा जो मैं किसी पास जानों पीछे से वीडियो बनाए कि भाई यह दो जा रहे हैं आप यह मिल रहे हैं ऐसा एक बंदा मुझे चाहिए वीडियो के सूट करने के लिए वो मेरे पास है नहीं पहला कारण दूसरा कारण अगर मैं मानके चलो उसको बोल भी दो पीछे स किसी बंदे को मोबाल पकड़ा पकड़ा वीडियो बना भी लो तो मुझे इतनी हैजिटेशन आती है कि भाई मैं यहाँ पर माल बेचने आया हूँ या वीडियो बनाने आया हूँ अपने आपको मैं संतुष नहीं कर सकता मैं आपको कह संतुष कर लो हर काम हर बंदा नहीं कर सकता जो लोग ब्लॉगर हैं वो आप देखते हों कि जगे-जगे खड़े होके आराम से वीडियो बना लेते पर मेरे अंदर इतनी हैजिटेशन है अभी मैं इस काम को नहीं कर सकता है हाँ बिजनेस कर सकता हूं इसमें कोई राय नहीं मैं जो भी चाओ वो चीज़ बेचने में समर्त हूं मैं बेचने में इतना मारों कि कुछ भी बेचने के लिए तयार हूं आप कहें अगर कि आपको यह बेचना है वो भी पेच सकता हूं कुछ भी हो कि भाई मैं वीडियो बना वे इसमें मुझे हैईटेसन लगता है तो ये एक अलग चीज है दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जब बिजनिस करेंगे दुगान पर जाएंगे बातचीत करेंगे इसमें हैईटेसन आएगा हर बंदा बिजनिस नहीं कर सकता लोगों को नहीं समझा सकता ये चीजए अलग है बिल्कुल डिफरेंट है अगर आप नौकरी कहीं कर रहे हैं तो नौकरी को बिल्कुल भी मत छोड़िए आप नौकरी बरकरा रखिए थोड़ा सा माल मंगाईए रिस्क लीजिए और उसके बार जब आपको लगे कि हाँ आप मार्केर में सफल हो सकते हैं बिजनिस कर सकते हैं आपको बिजनिस चलने लगा तब नौकरी को छोड़िए बहुत सारी मेरे पास call लें आती है call me for app से बताते हैं मैं नोकरी कर रहा हूँ मैं इस लाइन में आना चाह रहा हूँ तो मैंने को एक ही चीज़ राइसला देता हूँ कि कभी भी जो कर रहे हो उसको मत छोड़ो उसको तब छोड़ो जब आपको लगे इस लाइन में आप सफर हो रहे है तो आपको क्या करना है सबसे पहले किसी की बातों पर नहीं जाना है ऐसे लोग जो कमेट्स आके कर रहे है वो नहीं चाह रहे कि उसकी कमप्टीस हैं में कोई आए कोई नया बंदा इस बिजनिस को सुरू करे भाई उनका तो नुकसान हो रहा है ना जिस मार्केट में अभी वो अकीला राज कर रहा है वहाँ दो बंदे चार बंदे और और हो गए तो उसका स्वेम का नुकसान है तो आपको क्या करना है ऐसे किसी भी बंदे की बातों में नहीं आना है आप अगर काम पेदना चाह रहे है तो स्वेम 10,000 रुपए का रिसक लोग माल मंगाओ और काम सुरू करके देखो अगर आप कर पा रहे हैं लोगों से मिल पा रहे हैं बातचीत कर पा रहे हैं तो बेफिक्र हो के बिजनिस सुरू करतो और कुछ करने की जगवाथ ही नहीं पड़ेगी दोस्तों आज के समय सबसे अच्छा बिजनिस बाइक इंजयन ओयल का बिजनिस है मैं आटों पार्ट का बिजनिस करता हूँ पर आटों पार्ट में बहुत बड़ी टेंसान है बाड़ी उलजने हैं बाइक इंजयन ओयल में ऐसा कुछ नहीं होता हाँ लेकिन कम से कब एक ही चीन तो है आपके पाँ आप बिजनिस अच्छा है चला के देगे अगर आप कश्टम को समझाने हैं संतुष्ट होगे तो पुर ओयल ले लेगा लेकिन ऐसा तो नहीं होगा कि उसको चाहिए मिरगाड आप बाइजल दे दो कभी माईजल लगा दो ऐसा हो जाएगा कभी नहीं होगा दोस्तों जो उसको जवगत है वही लेगा तो पार्स में वागए बड़ी प्रॉब्लम है हाँ पार्स में अगर आप सौप खोल ला हैं सर्विस सेंटर डालें तब तो आप बहुत ही अच्छा प्रॉफिट लेंगे तब आप इस चीज को पीछे छोट जाएंगे बाइक इन ओयल बिजनिस को तब आप बहुत ही आगे बढ़ जाएंगे आप सर्विस सेंटर डाल लाएं या सौप डाल लेकिन अगर सप्लाई का काम कर रहें होज़िल काम करना चाहरें तो आपको यह समस्या से गुजरना पड़ता है जो मेरे साथ भी होती है मैं बड़ी बड़ी दुमानों पर चोटी दुमानों सब पर मिलता हूं को समस्या यह होती है कि कुछ आफ बताओ तो कुछ बता है तो जाना ही जाना है, बातचीत करेगा, समझाएगा, आप उसे समझाओ ले, आप प्रोड़क्टि पारे में बताएगा, बूझे ये चाहिए, ये चाहिए, इसे कारी का चाहिए, ओर्र बहुत ले लेते हो, कभी-कभी क्या होता है, आपने ओर तो ले लिया, बहुत सारा, और जब order मिलता नहीं मार्केट में जाते हो quality नहीं मिलती तो आप उसे order नहीं दे पाते जब आप उसे order पूरा नहीं कर पाते है जब उसे दूसी party दिमाल ले लेता है जब दूसी party दिमाल ले लिया तो आप पर पता साफ हो गया तो ये समस्या है बाइक इंजिन ओयल में नहीं आते हैं इस लिए कहता हूं दोस्तो बाइक इंजिन ओयल का बीजिस सबसे अच्छा है सुकून भरा है एक चीज है जब शकरते रहो बस मार्केट बनाने भरके दे लिए अगर आपने मार्केट बना लिया अफिर क्या है तो आप सफ़ा लें आराम से काम सो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईए अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए पसंद आया तो डिसलाइक जरूर कीजिए तो अबेसा आप स जो आईडी होगी मैं जीचे डिस्क्रिप्सन में दे दूना और से आप ड्रैक बाहर करें तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्नवाद